स्वागत है आप सभी का ead online classes में। और आज हमारा टॉपिक है वो है आपका MISSIING NUMBER। ठीक, MISSIING NUMBER से आप देखेंगे तो बहुत सारे एग्जाम्स में क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है, और आपके एग्जाम में भी एक दो क्वेश्चंस MISSIING NUMBER से आ सकते हैं। पॉसिबल है कि एक दो क्वेश्चंस आपके पास MISSIING NUMBER से आए। ठीक, MISSIING NUMBER में क्वेश्चंस वाइज जितने ज्यादा करेंगे उतने ज्यादा आपको चीजें समझ में आएंगी। और मेन अगर आपने नंबर सीरीज के क्वेश्चंस किए हुए हैं तो नंबर सीरीज के क्वेश्चंस अगर आपने किए हुए हैं तो और ज्यादा आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे हेल्प मिलने वाली है। ठीक, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और इसमें क्वेश्चंस देखेंगे। क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग आपको समझ में आएगा कि टॉपिक क्या है, किस तरह से इसमें वर्क करना है हम। देखो MISSIING NUMBER में हमारे पास ये दे रखा है, मींस मुझे ये वाली वैल्यू फाइंड आउट करनी है। कौन सी? ये वाली वैल्यू मुझे फाइंड आउट करनी है। ठीक, तो अब आप इसमें रो के थ्रू प्रोसेस हो सकते हैं, मतलब पंक्ति के जैसे सॉल्व कर सकते हैं, कॉलम में सॉल्व कर सकते हैं, डायगोनल सॉल्व कर सकते हैं। ये आपको चेक करना है। तो जितने ज्यादा आप क्वेश्चंस करेंगे उतनी ज्यादा आपको बातें समझ में इसमें आती रहेंगी। ठीक, चलिए तो बात करते हैं कि किस तरह से क्वेश्चन होगा सॉल्व। आप लोग भी ट्राई कीजिएगा, ठीक है, तभी जाके आप इसको कर पाएंगे। ठीक है, तो करते हैं सॉल्व। देखो ये कैसे वैल्यू बन रही है तो पहले देखते हैं। देखो यहाँ मुझे पता है सिंगल डिजिट की वैल्यू है, डबल डिजिट हो रही है, इसका मतलब कहीं ना कहीं इन वैल्यूज से मिलकर ये वैल्यूज बन रही होंगी। ठीक, ये आपको समझना है, यहाँ पे देखना है, उसके अकॉर्डिंग फिर आंसर्स करेंगे। तो ट्राई करते हैं एक बार कि क्या बन रहा है यहाँ पे। यहाँ पे देखो मैं कि नाइन और फोर से ट्वेंटी कैसे बन सकता है। तो हम ऐसे कह सकते हैं कि नाइन में से अगर मैं फोर को माइनस कर दूं और फाइव से मल्टीप्लाई कर दूं तो नाइन में से फोर जाएगा, सॉरी क्या कर दूं मैं यहाँ पे, फाइव से नहीं मैं मल्टीप्लाई करूंगा फोर से। ठीक है, तो नाइन में से फोर जाएगा तो फाइव आएगा और फाइव इंटू फोर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा। क्या हो जाएगा हमारे पास, ट्वेंटी हो जाएगा। सेम एज दूसरे वाले में चलते हैं, दूसरे वाले में देखते हैं कि क्या होना है। तो एट में से फाइव को माइनस कीजिएगा, इंटू फोर करेंगे तो ट्वेल्व आ रहा है। मीन्स मुझे इंटू फोर करना है, इसमें भी इंटू फोर किया, इसमें भी इंटू फोर किया। एट में से फाइव जाएगा थ्री आ जाएगा, थ्री में से फोर मल्टीप्लाई करेंगे थ्री इंटू फोर तो ट्वेल्व रिजल्ट आ जाएगा। नेक्स्ट में देखते हैं तो इसमें भी ऐसे ही करेंगे भाई, seven minus six into four कर देंगे तो सात में से छह जाएगा, एक आ जाएगा और एक इंटू चार हमारा आंसर चार हो जाएगा। तो इसका मतलब है कि यहाँ पे जो आंसर आने वाला है वो मेरा आंसर क्या होगा, फोर। हमारा आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, फोर हो जाएगा। ठीक है जी, तो ऐसे ही हमारे पास क्वेश्चंस रहते हैं एग्जाम में भी, आपको हिट एंड ट्रायल यूज करना है कि जो भी आपने सीखा है नंबर सीरीज से लेके या इस टॉपिक से जो भी आप चीज सीखेंगे वो सब आपको अप्लाई करना पड़ेगा उसमें। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
यहाँ पे हमें वैल्यू दे रखी है, हमें इस क्वेश्चन मार्क की वैल्यू फाइंड आउट करनी है कि ये क्वेश्चन मार्क पे क्या आएगा। जल्दी से बताइएगा आप लोग आंसर्स। देखते हैं इसमें। यहाँ पे अगर थोड़ा ध्यान से देखें कि किस तरह से होना है इसको प्रोसेस, तो आप फर्स्ट एंड थर्ड रो को ऐड कर लो। फर्स्ट एंड थर्ड रो को ऐड करेंगे तो नाइन प्लस सेवन कितना आता है हमारे पास, सिक्सटीन आता है। कितना आता है भाई, सिक्सटीन आता है। ऐसे अगर हम ऐड करें फाइव प्लस इलेवन को तो ये भी कितना आता है, सिक्सटीन आता है। मीन्स अगर मैं फर्स्ट एंड थर्ड वाले को ऐड कर लूं और इसको भी ऐड कर लूं तो सेम रिजल्ट निकल रहा है। क्या निकल रहा है हमारे हमारे पास, सेम रिजल्ट निकल रहा है। तो ऐसे ही हम एट प्लस क्वेश्चन मार्क पहले दूसरे वाले में चेक कर लेते हैं ना, क्योंकि एक बार चेक तो करना ही है। तो सिक्स प्लस फोर कर दूं मैं तो आपके पास टेन आएगा और यही वैल्यू क्या है, एट प्लस टू की भी है। तो सेकंड वाले में क्या हो चुका है, ये हमारे पास वेरीफाइड हो चुका है कि हाँ हम सही कर रहे हैं। ठीक, अगर हम बात करते हैं इस वाले में तो ये eight plus question mark is equal to seven plus four होना था। तो एट प्लस क्वेश्चन मार्क की अगर हम वैल्यूज देखें तो एट प्लस क्वेश्चन मार्क क्या हो जाएगा मेरे पास, इलेवन हो जाएगा भाई। तो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू क्या आ जाएगी, इलेवन माइनस एट मतलब थ्री हो जाएगी। कितनी हो जाएगी वैल्यू मेरे पास, थ्री हो जाएगी। क्लियर, ग्यारह में से आठ जाएगा, तीन आ जाएगा तुम्हारे पास आंसर। तो क्वेश्चन मार्क के प्लेस पे क्या होगा मेरे पास, हमारा जो यहाँ पे रिजल्ट रहने वाला है वो क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई, थ्री हो जाएगा। ठीक, बातें समझ रहे हैं आप लोग? चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट सॉल्व कीजिए क्वेश्चंस को और आंसर दीजिए। जल्दी से बताइएगा क्या होने वाला है आंसर, फटाफट से। चलिए देखते हैं इसमें।
जैसे हमने इससे पहले सॉल्व किया सेम वैसे ही है इसमें भी प्रोसेस। तो देखते हैं किस तरह से इसमें सॉल्व होना है। अगर हम फर्स्ट और थर्ड कॉलम, सॉरी फर्स्ट और सेकंड कॉलम को जोड़ के देखें तो चार प्लस बारह सोलह होता है। और ऐसे ही अगर हम इन दोनों को ऐड करें, मतलब थर्ड और फोर्थ कॉलम को ऐड करें तो इलेवन प्लस फाइव क्या होता है, सिक्सटीन आता है। मीन्स मिडिल वैल्यू, मतलब दोनों का एडिशन क्या आ रहा है, सेम आ रहा है। यहाँ पे नेक्स्ट वाले में भी देखते हैं सिक्स प्लस सेवन थर्टीन होता है एंड सेम एज आपका टेन प्लस थ्री भी क्या होता है, थर्टीन ही होता है। तो वैल्यू सेम आ रही है। इसी तरह से यहाँ पे अगर हम देखें तो एट प्लस नाइन हमारे पास सेवनटीन आ रहा है, ठीक है, और सेम एज टेन प्लस सेवन भी क्या होता है, सेवनटीन। तो सेम प्रोसेस चल रहा है। इसमें देखें फिर हमारे पास सेवन प्लस फाइव ट्वेल्व होगा और यही ट्वेल्व किसके इक्वल होना चाहिए, क्वेश्चन मार्क प्लस फोर के, ठीक है। तो यहाँ पे ये तो यहाँ पे देखें अगर हम तो किस तरह से इसको हम सॉल्व करेंगे। सेवन प्लस फाइव ट्वेल्व है तो क्वेश्चन मार्क प्लस फोर भी ट्वेल्व है। मेरे पास यहाँ पे क्वेश्चन मार्क की वैल्यू आ जाएगी आपकी twelve minus four that means eight हो जाएगा। हमारे पास क्या हो जाएगा आंसर, एट आ जाएगा। क्लियर है? That means इस क्वेश्चन मार्क के प्लेस पे हमारा आंसर क्या होना है, एट हो जाना। ठीक, चल नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, बात करते हैं अगले क्वेश्चन के। जल्दी से भाई बताइएगा आंसर। सॉल्व करके देखते हैं किस तरह से आंसर निकलेगा। यहाँ पे देखो सेवन से फिफ्टीन कैसे बन रहा है ये देखते हैं। देखो जैसे मैंने आपको कहा कि नंबर सीरीज की तरह ही इसमें भी है, सीरीज में भी ऐसा क्वेश्चन बन सकता है आपके पास। सो सेवन इंटू टू प्लस वन करेंगे तो फोर्टीन प्लस वन हो जाएगा मेरे पास फिफ्टीन आ जाएगा। क्या हो जाएगा हमारे पास, फिफ्टीन आ जाएगा। ठीक है, दूसरे में अगर हम बात करें आगे कैसे बन रहा है, fifteen into two plus one, सो 15 इंटू टू प्लस वन की बात करेंगे तो 15 टू द थर्टी प्लस वन कर दूंगा मैं, सो थर्टी प्लस वन हो जाएगा हमारे पास थर्टी टू। क्या हो जाएगा? थर्टी वन, ठीक। ऐसे ही आगे बात करें कि नेक्स्ट कैसे बन रहा है मेरे पास, तो thirty one into two plus one कर देंगे। सो थर्टी वन इंटू टू कितना होगा मेरे पास? सिक्सटी टू प्लस वन क्या हो जाएगा? सिक्सटी थ्री। क्या हो जाएगा? Sixty three. सेम एज आगे बढ़ेंगे, sixty three into two plus one करेंगे तो सिक्सटी थ्री इंटू टू अगर हम यहाँ पे देखें तो वन ट्वेंटी सिक्स होता है और one twenty six plus one one twenty seven, क्या हो जाएगा? वन ट्वेंटी सेवन। आगे बात करें तो ये हो जाएगा one twenty seven into two plus one, तो ये हो जाएगा हमारे पास two fifty four plus one is two fifty five. लेकिन यहाँ पे एक चीज है, क्या चीज है यहाँ मेरी बात समझो। अगर इन केस आंसर में टू फिफ्टी फाइव नहीं है, मींस अगर ऑप्शन में आपके पास ये आंसर नहीं है, तो ऐसे भी हो सकता है कि इस नंबर से सेवन बनाया गया हो किसी तरह से, तो किसमें इंटू टू प्लस वन करूंगा कि सेवन आ जाएगा, तो वो तो सिंपल ही आप समझ सकते हैं कि अगर हम three into two plus one करेंगे तो सेवन बन जाएगा। दैट मीन्स आंसर थ्री भी हो सकता है। तो डिपेंड करेगा कि आपको ऑप्शन में ये दे रखी है वैल्यू है, ये दे रखी है, दोनों नहीं होंगे पहले बात, ठीक है। तो दोनों में से कोई एक ऑप्शन में आपके पास आंसर होगा, आप उसके अकॉर्डिंग ही इसको आंसर करेंगे, ठीक। आई होप बातें समझ में आ रही होंगी सब। चलिए आगे बढ़ते हैं, बताइएगा भाई क्या होगा आंसर। क्वेश्चन इजी है, कोई ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है, आराम से आंसर्स दे सकते हैं। देखते हैं, अगर हम यहां पे देखें तो हमारे पास ऊपर दे रखा है twenty five forty nine eighty one, ये वैल्यू मुझे फाइंड आउट करनी है ना। थोड़ा सा आप ध्यान से देखो अगर यहाँ पे, तो ये फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव है, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन है, तो यहाँ पे मेरे पास नाइन आंसर आ जाएगा, नाइन का स्क्वायर एटी वन। एक चीज तो ये समझ में आ रही है। दूसरी चीज क्या समझ में आ रही है, अगर मैं ट्वेंटी में से फिफ्टीन को माइनस कर दूं, या ट्वेंटी में से थर्टीन को माइनस कर दूं, या ट्वेंटी में से इलेवन को माइनस कर दूं, तो क्या बन रही है, ये वाली वैल्यूज बन रही है। तो दोनों तरह से सॉल्व करने पे मेरे पास वो वैल्यू निकल के आ रही है और उसका रिजल्ट क्या है, नाइन है। तो मेरा आंसर यहाँ पे सीधे सीधे क्या आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। तो यहाँ पे हमारा इस क्वेश्चन मार्क का आंसर क्या हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसमें बताइएगा क्या होने वाला आंसर, जल्दी से सॉल्व कीजिए और आंसर बताइए मुझे।
देखते हैं। अगर हम थोड़ा सा ध्यान दें इसमें और मैं इस वाले पोर्शन को लूं, किस पोर्शन को, केवल इस वाले पोर्शन को ले लो थोड़ी देर के लिए। यहाँ पे क्या है, 26 है, यहाँ क्या दे रखा है हमें 9 और 6। इस पोर्शन को समझते हैं किस तरह से रिजल्ट निकल रहा है, 9 और 6 है 26। तो हम क्या करते हैं, यहाँ से 9 में से 6 को माइनस कर देंगे, इसका क्यूब निकालेंगे माइनस वन, तो नाइन का नाइन में से 6 गया, 3 का क्यूब माइनस वन हो जाएगा। सो 27 माइनस 1 that means 26 result आ आ रहा है 26, बिल्कुल आ रहा है। अब मैं इस वाले पोर्शन को लेके देखता हूँ 4 और 3 का, तो 4 माइनस 3 का क्यूब माइनस वन, सो 1 का क्यूब माइनस वन क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे 12 और 8 का देखेंगे अगर हम यहाँ पे, सो 12 माइनस 8 का क्यूब माइनस, सो ये हो जाएगा मेरे पास 4 cube minus 1, that means 64 minus 1 63 हो जाएगा। क्या हो जाएगा हमारा, 63 हो जाएगा। तो सब जगह वैल्यू सही आ रही है, आप यहाँ पे भी कर लेंगे इसे, 12 माइनस 10 का क्यूब माइनस 1, सो 2 का क्यूब माइनस 1 रिजल्ट आएगा, that means 8 minus 1 7। तो मेरा आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन मार्क के प्लेस पे भाई, आंसर हमारा क्या आएगा यहाँ पे 7 आ जाएगा। ठीक, क्या आंसर आ जाएगा हमारे पास यहाँ पे 7 आ जाएगा। इस तरह से क्वेश्चंस किए जाते हैं MISSIING NUMBER के। ठीक है जी, चलिए आगे बात करते हैं। आंसर दीजिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन का जल्दी से। चलिए देखते हैं यहाँ पे 169 और हमारे पास क्या है 625 है। यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे इसको,
मैं एक बार निपटा दिया डेमो मैं बीस मिनट में निपटा दिया सब बीस दिन चालीस।
देखो अगर मैं यहाँ पे देखूं 169 का स्क्वायर रूट निकालूं तो 13 आएगा, ठीक है, 64 का 8 और 81 का 9, जोड़ें जरा इनको, तो ऐड करूंगा मैं तो 13 और 8 21 और 9 30, बिल्कुल सही है। लास्ट वाले कॉलम बन रहा है, लास्ट वाला कॉलम। नीचे अगर हम देखें 1296, 1296 की अगर मैं बात करूं तो 1296 किसका होता है भाई, है आ, चार तीन बारह, ये होगा आपका 35 का, मुझे लग रहा 36 का भाई, प्लस 576 तो 26 का होगा, नहीं 24 का होगा, प्लस ये 10 हो जाएगा। तो ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा मेरे पास 36, नहीं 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 46 का होना चाहिए, 36, एक मिनट, हाँ हाँ ठीक है ठीक है, 36 का ही है, बिल्कुल सही है। सो 36 प्लस 20 मेरे पास कितना आ जाएगा, 60, 60 प्लस 10 क्या हो जाएगा, 70 हो जाएगा, ठीक है। अब ऐसे ही यहाँ पे देखें हम तो 625 हमारा 25 का है, plus question mark plus 7 is equal to 50 आना चाहिए वैल्यू। तो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू आ जाएगी मेरे पास 50 माइनस 32, तो ये हो जाएगा हमारे पास 18। कितना हो जाएगा हमारे पास 18 हो जाएगा। तो आंसर हमारा क्या आ जाएगा यहाँ पे, 18 आ जाएगा, ठीक। मतलब सॉरी आंसर 18 नहीं होगा, आंसर क्या होगा, 18 का स्क्वायर 324, 18 का स्क्वायर कितना हमारा, इस चीज को ध्यान रखना भाई, 324, 324 होगा आंसर, 18 नहीं होगा, क्योंकि स्क्वायर भी तो निकालना हमें, स्क्वायर रूट भी तो निकालना है, ठीक है जी। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, बताइएगा भाई क्या होना है। इजी है क्वेश्चन, कोई ज्यादा टिपिकल नहीं है, आराम से आंसर्स दे सकते हैं, ठीक है जी। देखते हैं, अगर हम यहाँ पे देखें तो यही कर लेते हैं सॉल्व। तो 3 का स्क्वायर बन रहा है, जो 9 है ये क्या है, 3 का स्क्वायर है, यहाँ पे 5 का स्क्वायर हो चुका है, यहाँ पे ये 2 का स्क्वायर हो चुका है, ठीक है। अब दो पॉसिबिलिटीज हैं यहाँ पे आंसर्स निकलने की, क्या क्या पॉसिबिलिटीज हैं। या तो यहाँ पे 9 का स्क्वायर हो जाए तो आंसर 81 आएगा, और दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है कि हमारे पास ये वैल्यू नाइन दे रखी है तो मैं इसे थ्री लिख सकता हूँ, क्योंकि यहाँ पे थ्री का स्क्वायर करके क्या आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। तो मेरे पास दोनों आंसर सही हैं, थ्री भी हो सकता है या फिर एट्टी वन भी हो सकता है। डिपेंड करेगा आपके पास ऑप्शन में क्या वैल्यू दे रखी है, ऑप्शंस की वैल्यू के अकॉर्डिंग फिर आप आंसर्स देंगे। थ्री गिवन होगा तो थ्री आंसर होगा, एट्टी वन गिवन होगा तो एट्टी वन आंसर होगा। दोनों आंसर्स नहीं होंगे, घबराएं नहीं इस चीज में, ठीक ठीक है जी, बातें समझ में आ रही होंगी सभी को। चलिए बताइएगा नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए। देखिए यहाँ पे देखें तो F हमारा सिक्स पे आता है, J हमारा टेन पे आता है, N fourteen पे आता है, M thirteen पे आता है, Q seventeen पे आता है और U आपका ट्वेंटी वन पे आता है। ठीक, यहाँ पे देखें तो O fifteen पे आता है, ठीक है ना, S हमारा नाइनटीन पे आता है। अब देखो हो क्या रहा है यहाँ पे, प्लस फोर प्लस फोर है ना, six plus four ten plus four, यहाँ पे thirteen plus four seventeen plus four, यहाँ पे फिफ्टीन प्लस फोर, अब नाइनटीन प्लस फोर होगा, दैट मीन्स ट्वेंटी थर्ड। और ट्वेंटी थर्ड पे क्या आता है भाई हमारे पास, डब्लू। ठीक है, तो मेरा आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, डब्लू हो जाएगा। आंसर क्या होगा हमारा, डब्लू हो जाएगा। ठीक है जी, चलिए अगले पे चलते हैं। देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें तो आप इसको कुछ इस तरह से कर सकते हैं। लास्ट के दो कॉलम्स को आपस में सब्ट्रैक्ट करेंगे, बड़े में से छोटे को, मतलब कैसे, थ्री बाई टू में से मैंने वन बाई टू को माइनस कर दिया, तो ये आ जाएगा मेरे पास टू बाई टू और टू बाई टू का मतलब वन, तो यहाँ क्या आ रहा है, वन आ रहा है, बिल्कुल सही। ऐसी eight by three minus two by three करूंगा मैं तो ये होता है सिक्स बाई थ्री, और इसे माइनस करेंगे तो क्या आता है, टू आता है, बिल्कुल राइट हो रहा है। यहाँ देखेंगे हमारे पास है nineteen by five minus question mark is equal to three, तो थ्री आना है। अगर मैं इसके नीचे फाइव बनाना चाह रहा हूँ तो फिफ्टीन होना चाहिए भाई, फिफ्टी सॉरी हाँ फिफ्टीन अपॉन फाइव होना चाहिए। तो फिफ्टीन अपॉन फाइव कैसे बनेगा ये, जब नाइनटीन अपॉन फाइव में से मैं फोर अपॉन फाइव को माइनस करूँगा तभी तो ये क्या आएगा, फिफ्टीन अपॉन फाइव आएगा और मेरे पास थ्री आ जाएगा रिजल्ट। इसका मतलब है इस क्वेश्चन मार्क के प्लेस पे हमारे पास क्या वैल्यू आनी है, फोर बाई फाइव। ठीक है जी, ठीक। नेक्स्ट का आंसर बताइएगा भाई जल्दी से, बताइए भाई इसका आंसर कैसे निकलेगा। देखो इसमें हम एक पोर्शन को लेते हैं और वो पोर्शन रहेगा हमारा, इसको ले लेते हैं थ्री फोर और टेन वन। अब यहाँ पे देखें अगर हम तो ये कैसे बन रहा है टेन, इस पोर्शन पे थोड़ा फोकस करेंगे आप। तो टेन बनने के कैसे बन रहा है, ये हो रहा है आपका three into two plus six, sorry three into two plus four, ये हो जाएगा आपका सिक्स प्लस फोर और वैल्यू क्या आ जाएगी टेन आ जाएगी। सेम एज अगर मैं नीचे वाले पोर्शन में जाऊंगा तो four into two plus six आएगा, four into two plus six, तो एट प्लस सिक्स क्या हो जाएगा मेरे पास फोर्टीन आ रहा है यहाँ पे, है ना, ये है तो सही फोर्टीन, क्लियर हो रही बात, ये फोर्टीन ही तो है, ठीक। सेम एज अगर मैं यहाँ देखूं six into two plus eight, six into two plus eight करूंगा तो बारह प्लस आठ क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा, क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा। यहाँ पे देखें अगर हम, हमें क्या निकालना है तो eight into two plus three होना चाहिए, सो eight into two plus three हो जाएगा, तो आठ दूने सोलह प्लस तीन क्या आ जाएगा रे भाई, उन्नीस आ जाएगा। क्या रिजल्ट आ जाएगा, नाइनटीन आ जाएगा हमारा, ठीक। चलिए नेक्स्ट में चलते हैं।
देखो भाई यहाँ पे, यहाँ पे अगर हम देखें तो क्या हो रहा है, इनका क्रॉस में मल्टीप्लाई करो, थ्री इंटू फोर क्या आ जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा। इनका क्रॉस में मल्टीप्लाई करो सिक्स इंटू टू तो क्या आ जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा। तो भाई वन के साथ किसका मल्टीप्लाई करूँ, कोई ट्वेल्व आए, ट्वेल्व का मल्टीप्लाई तो करना पड़ेगा, तो रिजल्ट क्या हो जाएगा मेरे यहाँ पे, बारह हो जाएगा। आंसर क्या आ जाएगा मेरा, सीधे सीधे ट्वेल्व आ जाएगा, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है यहाँ पे, है ना। चलो नेक्स्ट बताइए भैया आंसर बताइए, करो भाई सॉल्व करो इसको, क्या आएगा आंसर। इतना कोई टिपिकल क्वेश्चन थोड़ी ना है ये, है। इन दोनों को जोड़ लो, दस और सात सत्रह आ गया, इन दोनों को जोड़ लो पंद्रह और दो सत्रह आ गया। भाई तो नौ में क्या जोड़ोगे, आठ ही तो जोड़ोगे, नौ और आठ सत्रह ही तो होता है, तो आठ तो आ जाएगा आंसर सीधे सीधे। नाइन प्लस एट सेवनटीन होता है, तो सीधे सीधे आंसर क्या हो जाएगा, सेवनटीन हो जाएगा। बताइएगा, क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में आए हुए हैं तो इन चीज को थोड़ा ध्यान में रख लो।
इस क्वेश्चन की बात करें अगर हम मिड वैल्यू किस तरह से निकल रही है हमें चेक करना है इसमें, तो देखते हैं आंसर क्या होने वाला है हमारे पास। जैसे कि अगर हम कर दें यहाँ पे 56 प्लस 50, जो लेफ्ट मोस्ट है जो दो नंबर, इन दोनों को हम क्या कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं, ठीक। तो ऐड करके मेरे पास आएगा, इसे ऐसे लिखो, देखो आप समझ जाएंगे फिर अच्छे से ना। इसको ऐसे लिखो 56 प्लस 50 माइनस करेंगे हम 22 प्लस 8, तो 71 माइनस 30 कितना होता है 41। आ रही है मिडिल वैल्यू भाई, बीच वाला नंबर आ रहा है ना हमारे पास जो यहाँ पे गिवन है 41। सेम एज हम करेंगे नेक्स्ट वाले में से चेक करने के लिए, सो 46 प्लस 9 इसमें से माइनस कर देंगे 10 प्लस 6 को, तो ये हो जाएगा मेरे पास 55 माइनस 4, सॉरी माइनस 16 यार, 4 नहीं माइनस 16 होना है इसमें, तो ये आ जाएगा मेरे पास 39, बिल्कुल मिडिल वैल्यू आ रही है हमारे पास 39, ठीक है, 10 प्लस 6 16 होगा। यहाँ पे देखें तो ये होगा हमारे पास 34 प्लस 11 माइनस 14 प्लस 6, तो ये हो जाएगा हमारे पास 45 माइनस 20, कितना आएगा 30, और कितना आ जाएगा 25, कितना आ जाएगा हमारे पास आंसर 25। तो क्वेश्चन मार्क के प्लेस पे क्या हो जाएगा भाई हमारा आंसर 25 हो जाएगा, ठीक है जी। तो समझ रहे होंगे क्वेश्चंस किस तरह से सॉल्व किए जा रहे हैं, ठीक है। चलिए बताइएगा भाई इसमें आंसर क्या होगा। यहाँ पे समझे अगर इसे तो 466 में से 341 को माइनस करूं मैं तो क्या आता है जरा चेक करें, ये आएगा आपका 125, सही आ रहा है। 125 इंटू टू करूंगा तो 250 रिजल्ट आ जाएगा। 125 इंटू टू करूंगा तो 250 मेरे पास रिजल्ट आ जाएगा। सेम एज यहाँ पे भी यही प्रोसेस करते हैं, 398 Three ninety eight minus two eighty two, तो ये क्या हो जाएगा मेरे पास वन वन सिक्स, है ना, वन वन सिक्स आएगा, इंटू टू कर देंगे अगर हम इसको, सो टू थ्री टू आ जाएगा हमारे पास आंसर, दो सौ बत्तीस हमारा आंसर आ जाएगा। क्या आ जाएगा भाई हमारा आंसर? टू थ्री टू। चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा भाई? अच्छा थर्टी बन रहा है, यहाँ पे चेक कर लेते हैं। जब इस तरह से सिचुएशन आएगी तो बाहर छोटे नंबर है, अंदर आपका बड़ा नंबर बन रहा है, तो मल्टीप्लाई कीजिएगा, इसको ऐड कीजिए, ठीक है, आपको चेक करना पड़ेगा। तो देखते हैं one plus two plus three plus four क्या हो रहा है, ये दस हो रहा है, इंटू तीन कर दूंगा तो तीस आ जाएगी वैल्यू। अब ये तीन कैसे आया, क्या आया, ये आपको खुद ही वहां पे हिट एंड ट्रायल करना है, चेक करना है, नंबर्स रखे, ऐड हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है, क्या हो रहा है, सब आप चेक करेंगे यहाँ पे, ठीक है ना। हमारे पास है फिर two plus three plus four plus five, ये कितना हो रहा है आपके पास फोर्टीन, दो तीन चार पाँच। यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या प्रोडक्ट हो रहा है यार, ये मिड वैल्यू गलत लिखी है यहाँ पे, इसीलिए तो आंसर नहीं आ रहा हमारा। यहाँ पे जो ये मिड वैल्यू है ये गलत लिखी गई है, इसको हम कर देते हैं सही, इसको हम लिख देते हैं फोर्टी टू, अब सही हो गया, ठीक है। तो ये हो जाएगा मेरे पास फोर्टीन और fourteen into three forty two. Same है, इसमें चेक करेंगे, Three plus four plus five plus six, ठीक है, ये जाएगा eighteen, eighteen into three fifty four, result यहाँ आएगा, ठीक है ना। तो वो थोड़ा सा क्वेश्चन का यहाँ लिख दिया है उसने, गड़बड़ हो गई थी थोड़ा सा। तो आंसर क्या होगा मेरा इस क्वेश्चन का आंसर 54, इस क्वेश्चन मार्क के प्लेस पे क्या आएगा हमारे पास 54 आ जाएगा, ठीक। आउटर सबको ऐड कर रहे हैं और उनका इंटू थ्री करके वैल्यूज फाइंड आउट कर रहे हैं। चलिए बताइए क्या होगा आंसर, देखते हमारे पास यहाँ पे थर्टीन प्लस नाइनटीन अगर किया जाए तो थर्टी टू होता है, इसको डिवाइड बाय एट कर रहा हूं मैं तो लास्ट वैल्यू आ रही है फोर। ऐसे चेक करते हैं सेवेंटी वन प्लस नाइन ये एट्टी हो जाएगा, इसको एट से डिवाइड करूंगा तो आ जाएगा टेन। सेम एज आगे देखें तो ये one twenty eight plus thirty two होगा, ठीक है ना, और ये आ जाएगा मेरे पास वन सिक्सटी, ठीक। वन सिक्सटी डिवाइड बाई एट करूंगा तो वैल्यू क्या बन जाएगी ट्वेंटी। तो यहाँ पर रिजल्ट क्या आ जाएगा हमारा ट्वेंटी आ जाएगा। क्लियर है भाई? अगले क्वेश्चन का आंसर बताइए। इसको कीजिए भाई सॉल्व, क्या होगा भाई आंसर?
जी। देखते हैं भाई कैसे होगा सॉल्व, चेक कर लेते हैं। फोर्टी बन रहा है, देखो ऐसा कर लेते हैं इसको five into seven plus one, तो पाँच इंटू आठ करूंगा तो चालीस आएगा रिजल्ट। पर इन दोनों का क्या काम है फिर, इन दोनों का काम ये है, इसमें भी सेम प्रोसेस हो रहा है। छोटे नंबर को हम बड़ा नंबर प्लस वन करके मल्टीप्लाई कर रहे हैं, चार इंटू नौ प्लस एक क्या हो जाएगा चार। यहाँ पे देखें अगर हम तो छोटा नंबर थ्री इंटू अठारह प्लस सॉरी सत्रह प्लस एक, सेवनटीन प्लस वन, तो क्या हो जाएगा थ्री इंटू एटीन, और रिजल्ट क्या आ रहा है हमारे पास फिफ्टी फोर आ रहा है। अगर हम यहाँ भी चेक करें तो six into eight plus one करूंगा नाइन बन जाएगा, तो नाइन सिक्स क्या हो जाएगा फिफ्टी। यहाँ देखें आगे हमारे पास ये आएगा six into ten plus one मतलब इलेवन, तो सिक्स इंटू इलेवन क्या हो जाएगा मेरे पास सिक्सटी सिक्स हो जाएगा। ऐसी यहाँ देखें अगर हम तो ये हो जाएगा हमारे पास three into twenty one plus one, तो ट्वेंटी टू इंटू थ्री हो जाएगा, क्या आ जाएगा सिक्सटी सिक्स। ठीक है जी, चलिए बताइए अगले क्वेश्चन का आंसर। देखें यहाँ पे बहुत सिंपल प्रोसेस हो रहा है, ज़्यादा कोई टिपिकल नहीं। अगर मैं यहाँ वाले नंबर्स को मल्टीप्लाई कर दूं और इसमें ये वाला नंबर ऐड कर दूं, देखो क्या three into four into five किया प्लस थ्री कर दिया, तो फोर फाइव का twenty into three sixty plus three क्या हो जाएगा मेरे पास सिक्सटी थ्री हो जाएगा। क्या हो जाएगा सिक्सटी थ्री हो जाएगा। सेम एज यहाँ पे देखें अगर हम तो हमारे पास आएगा four into five into three plus six, तो ये हो जाएगा हमारे पास फिर अगेन सिक्सटी प्लस सिक्स क्या होना है हमारा सिक्सटी सिक्स आ रहा है मिडिल वैल्यू। ठीक है, यहाँ पे देखें तो ये होगा seven into three into five plus six, so twenty one into five, twenty one into five करेंगे अगर हम तो वन जीरो फाइव आएगा, है ना। प्लस सिक्स करूंगा मैं अगर वन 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 आ जाए।
ठीक, ट्रिपल वन। तो मेरा रिजल्ट क्या आ जाएगा क्वेश्चन मार्क पे ट्रिपल वन। बात समझ रहे हैं ना, इस तरफ की वैल्यूज को प्रोडक्ट कर रहे हैं और उसमें ये वाली वैल्यू एड अप कर दे रहे हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर बताइए। देखो भाई कैसे होगा, क्या होगा आंसर बताओ, क्या हो रहा है इसमें, देखते हैं। देखो यहाँ से प्रोसेस चलते हुए हो रहा है, फोर इंटू टू, फिर ये एट इंटू टू, फिर ये सिक्सटीन इंटू टू, फिर ये थर्टी टू इंटू टू, ये तो चल रहा प्रोग्राम। यहाँ पे फाइव इंटू टू, फिर टेन इंटू टू, फिर twenty into two, forty into two. अब यहाँ पे पांच कैसे बनेगा, तो सिंपल सा पता है आपको, टू पॉइंट फाइव आना चाहिए। क्या आना चाहिए, दो दशमलव पाँच। ढाई इंटू दो करूंगा तो पांच आ जाएगा, ठीक है ना। टू पॉइंट फाइव इंटू टू करेंगे तो फाइव बनेगा। ऐसे फिर फाइव इंटू टू करूंगा तो टेन बनेगा, टेन इंटू टू करूंगा तो ट्वेंटी बनेगा, और ट्वेंटी इंटू टू करूंगा तो फोर्टी आ जाएगा। तो आंसर क्या है मेरा, टू पॉइंट फाइव, ठीक है। क्या हो जाएगा भाई हमारा आंसर टू पॉइंट फाइव। चलिए बताइए, जल्दी से बताइए।
देखिए भाई यहाँ पे किस तरह से वैल्यूज आ रही हैं देखते हैं। अगर हम यहाँ पे टू इंटू थ्री कर दें और इसको डिवाइड कर दें दो से, तो दो तीन छः बटे दो करूंगा तो तीन आ जाएगा। यहाँ पे चार इंटू पाँच कर दें और इसको डिवाइड कर दें दो से, तो बीस बटे दो करूंगा तो दस आ जाएगा। सेम एज यहाँ पे छः इंटू सात कर दूं, बयालीस बटे दो कर दिया जाए अगर, तो रिजल्ट क्या आएगा भाई, इक्कीस आएगा, ट्वेंटी वन आ जाएगा। क्या आ जाएगा आपके पास आंसर यहाँ पे, ट्वेंटी वन। ठीक, चलिए बताइए। हाँ ये क्वेश्चन हम देखो उस टाइम पे वो यहाँ पे ना गलत लिखा होता, सेम वही क्वेश्चन है, समझ रहे हो। यहाँ पे देखें अगर हम तो one plus two plus three plus four into three कर रहे थे हम, सो टेन इंटू थ्री क्या आ जाएगा, थर्टी आ जाएगा। यहाँ पे हम two plus three plus four plus five करें और इंटू थ्री करें तो ये जाएगा मेरे पास फोर्टीन इंटू थ्री फोर्टी टू, है ना। यहाँ पे देखें तो ये हो जाएगा मेरे पास थ्री फोर फाइव और सिक्स इंटू थ्री, तो ये हो जाएगा अट्ठारह इंटू तीन चौवन, क्या हो जाएगा मेरे पास फिफ्टी फोर हो जाएगा। तो वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास यहाँ पे फिफ्टी फोर। ठीक, चलिए बताइए। यहाँ पे देखें अगर हम तो आउटर वैल्यूज का मल्टीप्लाई करेंगे जब आप, मतलब सिक्स इंटू सिक्स का मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी सिक्स बनेगा, और ऐसे ही इनर वैल्यूज का फोर इंटू नाइन का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, थर्टी सिक्स आएगा। सेम एज अगर मैं यहाँ पे नाइन इंटू एट कर दूं तो क्या आएगा, सेवेंटी टू आएगा, और यहाँ पे ट्वेंटी फोर इंटू थ्री कर दूं तो अगेन क्या आएगा, सेवेंटी टू भी।
यहाँ देखा जाए तो 15 इंटू सिक्स मेरे पास बनेगा 90 और यहाँ आना चाहिए 9 इंटू क्वेश्चन मार्क। भाई 9 में किसका मल्टीप्लाई करें कि 90 बन जाए, इतना तो इजी है ये। क्वेश्चन मार्क की वैल्यू क्या हो जाएगी, 10 हो जाएगी। तो that means यहाँ पे क्या आएगी वैल्यू, 10 आ जाएगी मेरे पास सीधे सीधे। ठीक है जी, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बताइए। देखो यहाँ पे देखें अगर हम तो 50 प्लस 31 अगर मैं करूँ तो 81 आता है। अब आप कहेंगे सर ये स्क्वायर है, लेकिन अगर मैं अगले वाले में चलूँ यहाँ पे 42 प्लस 21 में, तो ये क्या बनेगा मेरे पास 63 बनेगा। तो स्क्वायर तो नहीं चल रहा है यहाँ पे, कुछ और देखते हैं। इसको अगर हम डिवाइड कर दें 9 से, ये वाला 9 नहीं है, ये दूसरा 9 है, ये दूसरे ग्रह से आया हुआ 9, तो ये वाला 9 बन जाएगा। यहाँ पे क्या बन जाएगा, ये वाला 9 बन जाएगा। यहाँ पे मैं अगर डिवाइड करूँ 9 से तो मेरे पास क्या हो जाएगा, 7 आ जाएगा। तो जो 7 यहाँ पे आ रहा है, मतलब तो सेम प्रोसेस तीसरे वाले में भी कर लेते हैं, क्या दिक्कत है उसमें। 43 प्लस 11 कर देंगे यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, 54 हो जाएगा। 54 हो जाएगा। इसको 9 से डिवाइड करूँगा तो 6 आ जाएगा। तो मेरा आंसर क्या होने वाला है यहाँ पे, क्वेश्चन मार्क के प्लेस पे 6 हो जाएगा आंसर। तो ये हो गया मेरा 6। ठीक है जी, चलिए बताइए, ट्राई कीजिए क्वेश्चंस को जरूर एक बार और सॉल्व भी करते रहें। देखो यहाँ पे देखें अगर हम 54 बनाना है ना हमको, देखते हैं ये कुछ इस तरह से वर्क करेगा। सिक्स इंटू सेवन प्लस बयालीस हो रहा है ना, एट इंटू फोर, देखें जरा फोर्टी टू प्लस नहीं आ रहा इस तरह से ना, चलो दूसरा तरीका देखते हैं। यहाँ मल्टीप्लाई नहीं करते, यहाँ ऐड कर लेते हैं, तो बारह हो रहा है, क्या हो जाएगा, फिफ्टी फोर हो जाएगा, है ना। अब यहाँ पे पता चल जाएगा कि हम सही कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। दूसरे बात तो eight into four plus twelve plus seven, तो ये हो जाएगा थर्टी टू प्लस नाइनटीन, कितना हो जाएगा मेरे पास आ रहा है फिफ्टी वन, हाँ बिल्कुल आ रहा है ना। तो इसका मतलब तीसरे में भी सेम करना है मुझे, nine into five plus fourteen plus nine, so forty five plus twenty third क्या हो जाएगा, सिक्सटी एट आंसर आ जाएगा। कितना आएगा भाई आंसर यहाँ पे, सिक्सटी एट हो जाएगा मेरे पास क्वेश्चन मार्क की वैल्यू। ठीक, तो इस तरह से आपको चेक करते हुए चलना है कि किस तरह से हमारा आंसर निकलेगा और क्या चीजें इस पर रहेगी। बताइए भाई, इजी क्वेश्चन है, जल्दी से सॉल्व करो। अगर हम यहाँ पे तो Four into three into two हो रहा है, क्या हो जाएगा ये? ट्वेंटी फोर, चार तीन बारह दो चौदह, minus two into two into minus one हो रहा है, तो दो दो ने चार और प्लस का आ रहा है ना फोर, तो माइनस माइनस का प्लस आ जाएगा वैसे, sorry. So zero into six into five करूंगा तो भैया क्या आना है, जीरो ही तो आना है, तो आंसर क्या हो जाएगा मेरा, जीरो हो जाएगा। ठीक, क्या हो जाएगा आंसर, जीरो हो जाएगा। चलिए बताइए क्या होगा आंसर, बताओ। हम्म, देखते हैं। Zero plus six plus four plus three plus one plus five कितना आएगा ये? छः चार दस तीन तेरह, पाँच अट्ठारह और एक उन्नीस, वन थर्टी थ्री बना ना, उन्नीस इंटू सात करो जरा, कितना आएगा, एक सौ तैंतीस आएगा, बिल्कुल आएगा। आगे देखते हैं, eight plus two plus five plus three plus four plus six, भाई इसको जोड़ लें, दस पंद्रह अट्ठारह बाईस अट्ठाईस, अट्ठाईस इंटू सात कर दूंगा मैं तो कितना आ जाएगा, वन नाइन्टी सिक्स। यहाँ पे करेंगे two plus one plus five plus seven plus three plus four, तो दो और एक तीन, पाँच तीन आठ, सात पंद्रह, तीन उन्नीस और चार तेईस हो जाएगा, चार तीन सात सात चौदह, पाँच दो सात और एक आठ। हाँ? कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या, देखते हैं एक बार। दो और एक तीन, पाँच तीन आठ, सात पंद्रह, तीन अठारह, चार बाईस, हाँ जी ठीक है ठीक है, हम जोड़ गलत कर गया भाई, यहाँ पे तेईस नहीं होना, इसमें कितना आना है, बाईस आना है, तो बाईस इंटू सात करूंगा तो कितना होगा, वन फिफ्टी फोर। सो मेरा इस क्वेश्चन मार्क का आंसर क्या आ जाएगा, वन फिफ्टी फोर आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन।
मिडिल वैल्यू निकालनी है, देखते हैं ग्यारह इंटू बारह कितना होता है, ये देखो इसमें से छः इंटू नौ माइनस कर देते, ये होगा आपका एक सौ बत्तीस में से चौवन गया, अठहत्तर आ रहा है भाई, बिल्कुल आ रहा है भाई। यहाँ पे भी देख लेते हैं, फोर्टीन इंटू टेन। देखो जब आप ये क्वेश्चंस कर रहे होंगे तो ऑप्शंस भी जरूरी है वैसे इसमें, क्योंकि क्या पता कि कुछ और तरीका लग रहा हो तो वो हम उस टाइम पे चेक कर लेंगे, ठीक है। तो 84 आएगा ये आंसर, क्या हो जाएगा मेरा 84। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए। देखो भाई यहाँ पे देखें अगर हम किस तरह से वर्क हो रहा है, जरा चेक करो। देखो अगर मैं थ्री प्लस नाइन ऐड करूं तो क्या आएगा बारह, और आठ प्लस चार करूं तो भी क्या आएगा बारह ही आएगा, है ना। सेम एज अगर हम यहाँ पे फोर प्लस सेवन करें इलेवन आएगा, और यहाँ पे देखें अगर हम सिक्स प्लस फाइव तो भी क्या आएगा आपका इलेवन ही आएगा, ठीक। फाइव प्लस नाइन करें तो फोर्टीन होगा, सॉरी गड़बड़ हो गया, गड़बड़ गड़बड़ गड़बड़, हमें नाइन प्लस थ्री ऐड करना है, बारह हो जाएगा, और यहाँ क्या हो जाएगा फाइव प्लस क्वेश्चन मार्क, तो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू क्या आ जाएगी twelve minus five that means seven. तो इस क्वेश्चन मार्क के प्लेस पे क्या आ जाएगा मेरे पास सेवन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए भाई। यहाँ वॉइस प्रॉब्लम हो गई थी थोड़ा सा, तो मैं इस क्वेश्चन को दोबारा से आपको समझा देता हूँ। हमने क्या किया है, ऊपर के four plus two plus seven किया है, ठीक है ना, four plus two plus seven किया है, माइनस थ्री प्लस वन कर, ठीक। यहाँ पे बात करें three plus three plus five किया है और यहाँ से माइनस कर देंगे फोर प्लस टू, तो ग्यारह में से चार और दो छह माइनस करूँगा तो मिडिल वैल्यू आ चुकी है फाइव। सेम प्रोसेस हम आगे में भी रखेंगे, six plus nine plus two करेंगे, इसमें से फोर प्लस थ्री को माइनस करो, ठीक है ना, तो सत्रह माइनस सेवन तो दस आ जाएगा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, टेन हो जाएगा। इस क्वेश्चन मार्क की वैल्यू टेन हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अब, ठीक। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर बताएँगे भाई। यहाँ पे अगर हम देखें तो हमारे पास क्या हो रहा है, फोर इंटू एट हो रहा है, ठीक है, तो थर्टी टू आया और इस थर्टी टू का हाफ कर दिया जाए अगर तो क्या आ जाएगी वैल्यू, लास्ट वाली आ जाएगी, ये वाली, ठीक है ना। यहाँ पे देखेंगे तो सिक्स इंटू फोर ट्वेंटी फोर हुआ और ट्वेंटी फोर को डिवाइड कर दिया तो ट्वेल्व आ जाएगा मेरे पास। ट्वेंटी फोर को टू से डिवाइड करना है भाई, किससे डिवाइड करना है, टू से, तो क्या हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट वाले में अगर हम देखें तो एट इंटू नाइन सेवेंटी टू होता है और सेवेंटी टू को टू से डिवाइड करेंगे तो थर्टी सिक्स होता है। तो मेरा आंसर क्या हो गया, सेवेंटी टू। मुझे क्योंकि ये वाली वैल्यू निकालनी थी, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारे पास सेवेंटी टू। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
भैया हमारा लास्ट क्वेश्चन रहेगा, ये क्या आंसर आएगा देखते हैं। इसमें क्या हो रहा है, अगर आप इन चारों नंबर्स का मल्टीप्लाई कर दें आपस में, मतलब three into seven into two into four, तो क्या होगा, ये ट्वेंटी वन इंटू एट होगा भाई, और ये हो जाएगा वन सिक्सटी एट। नेक्स्ट वाले में भी चेक करते हैं, eight into three into one into seven, so twenty four into seven हो रहा है, वन सिक्सटी एट हो रहा है। यहाँ चेक करें, ये आ रहा है one into six into two into question mark, तो क्या होना चाहिए था, वन सिक्सटी एट आना चाहिए था, है ना। तो यहाँ हम देखेंगे तो ये हो जाएगा twelve into question mark is equal to one sixty eight, so question mark की वैल्यू हो जाएगी one sixty eight upon twelve, forty, ठीक है। हाँ, तो आंसर क्या हो जाएगा मेरे पास, फोर्टी, ठीक है। इसी तरह से आप लोगों को सारे टॉपिक्स बहुत अच्छे से पढ़ाए जाएंगे, ठीक। बैच आप लोगों का लॉन्च हो चुका है थोड़ी देर पहले ही, ठीक है ना, MP SUB ENGINEER का, तो आप लोग बैच को परचेज जरूर कीजिएगा श्योर सक्सेस के लिए। ज़्यादा जानकारी के लिए आप प्ले स्टोर से EAD online application को डाउनलोड कीजिए और उसमें आपको MP SUB ENGINEER का बैच दिख जाएगा, उसमें आपको डेमो क्लासेस भी दिखेंगे, डेमो क्लासेस आपको यूट्यूब पे भी अवेलेबल हैं, ठीक। मिलता है आप लोगों से, thank you so much, all the best to all.